Hello students, welcome back to Prabha classes. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आज का हमारा लेक्चर इंडियन पैनल कोड यानी कि आईपीसी से रिलेटेड है, जिसे हिंदी में bhartiy dand sahita भी कहते हैं। इसमें हम डिस्कस करेंगे इसके चैप्टर्स और देखेंगे कि कैसे हम उसको लर्न कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर मैं इंडियन पैनल कोड के स्ट्रक्चर की बात करूं तो इसमें टोटल 23 चैप्टर्स हैं। चैप्टर्स को अगर टू पार्ट्स में मैं डिवाइड करती हूँ तो चैप्टर वन से थ्री तक आपका इंट्रोडक्टरी प्रोविजंस दिए गए हैं। वहीं चैप्टर फोर से 23 तक अगर मैं बताऊं तो पैनल प्रोविजंस दिए हैं और कुछ चैप्टर्स इसमें न्यूली ऐड किए गए हैं। वो चैप्टर फाइव ए है, चैप्टर नाइन ए और चैप्टर ट्वेंटी ए है, जो पहले आईपीसी में नहीं थे उसे अमेंडमेंट के थ्रू ऐड किया गया है। अब अगर मैं स्ट्रक्चर में आगे बढ़ूं इंडियन पैनल कोड के चैप्टराइजेशन के, तो जैसे कि मैंने आपको बताया चैप्टर वन से थ्री तक इंट्रोडक्टरी प्रोविजंस दिए गए हैं, जिसमें कि आपका चैप्टर वन कोड के बारे में बताता है, चैप्टर टू टर्म्स या फिर डेफिनेशंस के बारे में बताता है और चैप्टर थ्री पनिशमेंट के बारे में बताता है। वहीं पे अगर मैं पैनल प्रोविजंस की बात करूं तो चैप्टर फोर से ट्वेंटी थ्री तक इसमें प्रोविजंस दिए गए हैं, जिसमें से इसे हमने टू पार्ट में कैटेगराइज किया है। चैप्टर फोर डिफेंस से रिलेटेड है और आपका चैप्टर फाइव से ट्वेंटी थ्री आपका ऑफेंस से रिलेटेड है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं ऑफेंस की, तो ऑफेंस से रिलेटेड चैप्टर्स भी टू कैटेगरी में डिवाइड किए हैं हमने। चैप्टर फाइव, फाइव ए और ट्वेंटी थ्री आपके ऐसे ऑफेंसेस से रिलेटेड हैं जिनके रिजल्ट नेसेसरी नहीं है, यानी कि जो विदाउट रिजल्ट ही ऑफेंस हैं। जबकि चैप्टर सिक्स से ट्वेंटी टू तक ऐसे ऑफेंसेस दिए गए हैं जिनका रिजल्ट आना जरूरी होता है, यानी कि विद रिजल्ट्स होते हैं। अगर विद रिजल्ट्स से रिलेटेड जो ऑफेंस है अगर मैं उनकी बात करूं तो उसमें से फिर हमको दो कैटेगरी में कैटेगराइज करते हैं, जिसमें से पहला है अगेंस्ट स्टेट या फिर पब्लिक और दूसरा थ्रू एंड इंडिविजुअल। अगर मैं अगेंस्ट स्टेट और पब्लिक की बात करूं तो चैप्टर सिक्स से लेकर चैप्टर फिफ्टीन तक इससे रिलेटेड प्रोविजंस दिए गए हैं। और अगर मैं थ्रू एंड इंडिविजुअल्स की अगर बात करूं, यहाँ पे जहाँ एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल को इंजरी क्रिएट की जाती है या ऑफेंस किया जाता है, एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल के अगेंस्ट कोई ऑफेंस किया जाता है, तो वो चैप्टर सिक्सटीन से लेकर के ट्वेंटी टू तक दिए गए हैं। अब ट्वेंटी थ्री चैप्टर्स क्योंकि हमने ऊपर ही मेंशन कर लिया था, यानी कि जो आपके ऑफेंसेस विदाउट रिजल्ट वाले हैं उसमें हमने चैप्टर फाइव, फाइव ए और ट्वेंटी थ्री ऐड कर लिया था। तो ये हमारा टोटल चैप्टराइजेशन हो गया। अब मैं अगर बात करूं कि इसको हमें लर्न कैसे करना है तो देखिए इंट्रोडक्टरी प्रोविजन में हमने चैप्टर वन से चैप्टर थ्री तक हमने बताया। चैप्टर वन कोड, नॉर्मल सी बात है, पहला जो चैप्टर्स होता है वो आपका जो आपका कोड यानी कि जो या फिर कोई एक्ट होता है उसके बारे में बताता है। सेकंड आपका चैप्टर टू, नॉर्मल सी बात है, डेफिनेशंस हमारे सेक्शन टू में मोस्ट ऑफ देखी जाती है कि डेफिनेशन क्लॉज होता है, लेकिन यहाँ पे पूरा चैप्टर्स दिया है, यानी कि चैप्टर टू दिया हुआ है as a definition clause. Next आपका नॉर्मल सी बात है कोड होगा, कोड में क्या क्या चीज़ होंगी उसकी डेफिनेशन बता दी है और चैप्टर थ्री में बता दिया है कि डेफिनेशन के अंदर अगर कोई ऑफेंस वगैरह दिया हुआ है तो ये आपका उसके लिए पनिशमेंट हुए, ठीक है। फॉर ओनली लर्निंग पर्पज से मैं आपको एज अ ट्रिक बता रही हूँ, ठीक है। तो हमारे तीन चैप्टर्स आपके यहाँ पे कवर हो जाते हैं, ठीक, यानी कि चैप्टर वन कोड के बारे में बताता है, चैप्टर टू से रिलेटेड जो डेफिनेशंस हैं वो बताता है और फिर उसके बाद जो पनिशमेंट है वो बताता है। तो ये आपके तीन चैप्टर कवर हो गए हैं। अब अगर हम यहाँ आते हैं पैनल प्रोविजन में तो चैप्टर फोर, चैप्टर फोर आपका बताता है डिफेंस, यानी कि आपके इसमें जनरल एक्सेप्शंस दिए गए हैं। नेक्स्ट जो आपका ऑफेंस से रिलेटेड है, यानी कि चैप्टर फाइव टू ट्वेंटी थ्री तक, उसमें विदाउट रिजल्ट। अब विदाउट रिजल्ट की अगर हम बात करें तो ऐसे कौन से ऑफेंस हैं जिसमें कि आपके रिजल्ट की आवश्यकता नहीं होती है, नीड नहीं होती है, जैसे कि चैप्टर फाइव। चैप्टर फाइव में क्या गया है आपका अबेटमेंट से रिलेटेड है, अबेटमेंट के बारे में दिया गया है। चैप्टर फाइव ए आपका कॉन्स्पिरेसी से रिलेटेड है, षड्यंत्र से रिलेटेड है, और ट्वेंटी थ्री आपका अटेम्प्ट से रिलेटेड है। तो यहाँ पे जो आपका अबेटमेंट है, अबेटमेंट के लिए कोई ज़रूरी नहीं है अबेटमेंट के, अगर किसी ने अबेटमेंट किया है किसी ऑफेंस का तो उस अबेटमेंट करने के एज अ रिजल्ट किसी दूसरे पर्सन ने वो एक्ट किया ही हो तब वो ऑफेंस माना जाएगा। खाली अबेटमेंट ही आपका क्या है, ऑफेंस है। दूसरा फाइव ए कॉन्स्पिरेसी, कॉन्स्पिरेसी अगर आप कर रहे हैं तो उसमें क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी में तो वहाँ पर आपका उसका रिजल्ट आना ज़रूरी नहीं है, खाली कॉन्स्पिरेसी करना ही अपने आप में क्या है, ऑफेंस है। उसके बाद ट्वेंटी थ्री चैप्टर, ये भी विदाउट रिजल्ट यानी कि सिर्फ अटेम्प्ट को बताता है, अटेम्प्ट को पनिशेबल बताता है। तो ये आपके ऐसे ऑफेंसेस हो गए चैप्टर फाइव, फाइव ए, ट्वेंटी थ्री में जो आपके विदाउट रिजल्ट्स वाले हैं। वहीं अगर हम ऑफेंस विद रिजल्ट की बात करें तो सिक्स से आगे लेकर के जितने भी आपके ऑफेंस हैं वो आपके सारे क्या हैं, विद रिजल्ट हैं, यानी कि उन जो ऑफेंस किए जा रहे हैं, जो एक्ट किया जा रहा है, उनके रिजल्ट आने पर वो क्या बन रहा है, ऑफेंस बन रहा है, ठीक।
नेक्स्ट आपका इसमें हम जैसे कि हमने विद रिजल्ट वाला देखा था अगेंस्ट स्टेट और दूसरा आपका थ्रू एन इंडिविजुअल, तो अगेंस्ट स्टेट या फिर पब्लिक के आपका चैप्टर सिक्स से लेकर के फिफ्टीन तक आपका प्रोविजंस दिए गए हैं, जिसे हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। देखिए अगर मैं ऑफेंस की बात करूं और ऑफेंस कौन से, आपका अगेंस्ट स्टेट और पब्लिक, तो अगेंस्ट स्टेट और पब्लिक का नाम आया है तो स्टार्ट हमारा चैप्टर सिक्स हो रहा है स्टेट से ही। देखिए चैप्टर सिक्स से चैप्टर फिफ्टीन तक ये एक पूरी सीरीज है ऑफेंस अगेंस्ट स्टेट और पब्लिक। तो इसमें हमारा पहला चैप्टर स्टेट से रिलेटेड है, ठीक। दूसरा चैप्टर अब स्टेट है, स्टेट को प्रोटेक्ट कौन करेगा, सीधे आर्मी और नेवी, उससे रिलेटेड ऑफेंस। उसके बाद स्टेट को प्रोटेक्ट हो गया, उसके बाद अभी कह रहा है अगेंस्ट द पब्लिक ट्रैंक्विटी, यानी कि लोक प्रशांति के विरुद्ध अपराध, ठीक है, स्टेट को प्रोटेक्ट हो गया, अब आई पब्लिक की बात, ठीक। तो अगेंस्ट द पब्लिक ट्रैंक्विटी, लोक प्रशांति के विरुद्ध अपराध हो गया। उसके बाद चैप्टर नाइन और चैप्टर टेन को हम एक साथ पढ़ेंगे, ठीक है। अब चैप्टर नाइन के बाद एन नाइन, नाइन यानी कि एन, तो एन से नाइन और एन से न्यू, तो न्यू चैप्टर हमारा कौन सा ऐड किया है, नाइन ए। अब चैप्टर टेन की अगर हम बात करें और नाइन की बात करें तो चैप्टर नाइन कहता है रिलेटिंग टू पब्लिक सर्वेंट, कि पब्लिक सर्वेंट से रिलेटेड जो ऑफेंसेस हैं वो। चैप्टर टेन सीधा कहता है contempt of lawful authority of public servant, कि जो पब्लिक सर्वेंट है वो उसकी जो लॉफुल अथॉरिटी है उसकी, यानी कि जो भी उसने इंटरफेरेंस करता है या फिर कंटेम्प्ट करता है, मानना करता है, जो पब्लिक सर्वेंट है उसकी लॉफुल अथॉरिटी में ना हो करके, मतलब उसकी अथॉरिटी से डिनाई करता है, इस तरह से अगर कोई एक्ट करता है, यानी कि जैसे कह, कहने लगे कि अगर कोई समन की तामील कराई जा रही है तो वहाँ से फरार हो जाना, ठीक है, या फिर जो लोक सेवक है उसका आदेश ना मानना, गैर हाजिर होना, ठीक है, कोई डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करने के लिए बोला है तो उसके लिए डिनाई कर देना, ठीक, या कोई अगर इंफॉर्मेशन देनी है जो लीगली बाउंड है वो पर्सन, वो इंफॉर्मेशन ना देना, ठीक है, फॉल्स इंफॉर्मेशन देना, तो ये सारे contempt of lawful authority of public servant से रिलेटेड ऑफेंस होते हैं। नेक्स्ट आपका आता है चैप्टर इलेवन। हाँ, चैप्टर नाइन ए जो है हमारा रिलेटिंग टू इलेक्शंस है, यानी कि चुनाव से रिलेटेड अपराध है। तो ये पहले जो है चुनाव से रिलेटेड इतना मैटर ऑफेंसेस नहीं होते थे, लेकिन जैसे जैसे होने लगे तो ये नई चैप्टर आपका ऐड कर दिया गया। उसके बाद चैप्टर इलेवन, चैप्टर इलेवन कहता है false evidence and offence against public justice. अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि फॉल्स एविडेंस, अगर कोई फॉल्स एविडेंस दे रहा है तो ठीक है, ये आपका फॉल्स एविडेंस चैप्टर इलेवन। देखिए हमने कैसे कनेक्ट किए, तीन चैप्टर्स हम साथ में पढ़ेंगे, ठीक है, याद करेंगे। उसके बाद चैप्टर नाइन और टेन हम एक साथ पढ़ेंगे, और नाइन के बाद न्यू यानी कि नाइन ए नया चैप्टर हमारा ऐड किया गया है, इलेक्शन से रिलेटेड है।
उसके बाद चैप्टर 11 पे हम जाते हैं। 11 को हम पढ़ेंगे 11, 12, 13 इन्हें हम साथ में पढ़ेंगे। जैसे फॉल्स एविडेंस, ठीक है, and offence against public justice. False evidence chapter 11 में हो गया। उसके बाद relating to coin and government stamp, ठीक है, यहाँ पे हो गया कि किसी इंफॉर्मेशन के से रिलेटेड है कि अगर फॉल्स डॉक्यूमेंट्स है उससे रिलेटेड फॉल्स एविडेंस यानी कि मिथ्या साक्ष्य अगर आप दे रहे हैं तो उससे रिलेटेड ऑफेंस है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कॉइन जो है या स्टाम्प जो है, मोहर जो है, उनसे रिलेटेड अपराध है। अगर आप उनका कूटकरण कॉन्ट्राफाइट कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड ऑफेंस है। उसके बाद चैप्टर थर्टी में relating to weight and measure, ठीक, इससे रिलेटेड ऑफेंस है। और देखिए फॉल्स एविडेंस 11, 12 में कॉइन और स्टाम्प से रिलेटेड और 13 में वेट एंड मेजरमेंट्स, माप बाट और माप से रिलेटेड ऑफेंस, ठीक है। तो ये तीनों चैप्टर्स हम क्या करेंगे, इन्हें एक साथ पढ़ेंगे, एक साथ याद करेंगे। उसके बाद चैप्टर 14 आ रहा है और 15। चैप्टर 14 कह रहा है affecting the public health, safety, convenience, decency and moral, यानी कि लोक स्वास्थ्य, सुविधा, क्षेम, शिष्टाचार, सदाचार, इन पर इफेक्ट डालने वाले ऑफेंसेस। और इससे रिलेटेड आपका नेक्स्ट 15 रिलेटिंग टू रिलीजन, यानी कि धर्म से संबंधित अपराध। तो हम यहाँ पे इस दोनों को साथ में ले सकते हैं, चैप्टर 14 टू 15 के। चैप्टर 14 क्या कह रहा है, health, safety, convenience, decency and morals की बात कर रहा है, और चैप्टर 15 हमारा रिलीजन से रिलेटेड ऑफेंस की बात कर रहा है। तो ठीक है, ये हमारे हो गए हैं ऑफेंस अगेंस्ट स्टेट और पब्लिक। ये chapterization for Hindi medium students, ठीक है। चैप्टर 6 राज्य के विरुद्ध अपराध, चैप्टर 7 सेना, नौसेना और वायुसेना से संबंधित अपराध, चैप्टर 1 लोक शांति के विरुद्ध अपराध, चैप्टर 9 आपका लोक सेवकों द्वारा उनसे संबंधित अपराध, चैप्टर 9 लोक सेवकों के विधि पूर्व प्राधिकार के विरुद्ध अपमानना, चैप्टर 9 न्यू एड है चुनाव से रिलेटेड, ठीक है। हमने बोला था चैप्टर 9 और 10 एक साथ पढ़ेंगे, ठीक। लोक सेवकों से संबंधित अपराध और उनकी कार्य के रिलेटेड जो अवमानना अगर कोई कर रहा है उससे रिलेटेड अपराध, ठीक है। मिथ्या साक्ष्य, उसके बाद सिक्को स्टाम्प जो है उनका कूटकरण, फिर मापतोल से संबंधित है, तीनों चैप्टर्स हम इन्हें साथ में पढ़ेंगे। उसके बाद 14 आपका लोक स्वास्थ्य सुरक्षा सुविधा इससे रिलेटेड ऑफेंसेस हैं और आपका 15 धर्म से संबंधित है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टाइप के हमारे ऑफेंस। अब ये वाले जो ऑफेंस थे हमारे इंडिविजुअल्स वाले थे। देखिए अब इसमें देखिए यहाँ से 16 से स्टार्ट हो रहा है, 16 से लेकर के 22 तक ये हमारा सीरीज है। तो 16 चैप्टर क्या कहता है, अफेक्टिंग ह्यूमन बॉडी। देखिए नॉर्मल सी बात है, कोई भी अगर पर्सन होगा तो सबसे पहले वो क्या खुद को प्रोटेक्ट करेगा, ठीक है। ह्यूमन बॉडी है, अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट करेगा। अगर खुद प्रोटेक्ट रहेगा तब वो अपनी प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करेगा, उसके बाद फिर अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रोटेक्ट करेगा, ठीक।
उसके बाद फिर क्या करेगा नेक्स्ट, उसके बाद अगर उसने कोई कॉन्ट्रैक्ट वगैरह कर रखे हैं तो उससे रिलेटेड, ठीक है, उनको प्रोटेक्ट करेगा, ठीक है, उससे रिलेटेड ऑफेंस ये दिए गए हैं। नेक्स्ट आपका चैप्टर 20 रिलेटिंग टू मैरिज, जब आपकी बॉडी प्रोटेक्टेड हो जाएगी, उसके बाद फिर प्रॉपर्टी भी प्रोटेक्टेड हो जाएगी, उसके बाद डॉक्यूमेंट्स भी आपके प्रोटेक्टेड हो जाएँगे, ट्रांजैक्शन भी आप सब ठीक ठाक चलेंगे, तभी तो उसके बाद आप मैरिज की सोचेंगे कि हाँ मैरिज अब कर लेनी चाहिए। अब मैरिज अगर हो गई है तो नॉर्मल सी बात है आपस में क्रुएलिटी भी हो सकती है, कोई ज़रूरी नहीं है होगी या नहीं, लेकिन हो सकती है। तो मैरिज के बाद सीधे आपका क्रुएलिटी से रिलेटेड ऑफेंसेस आ गए हैं। उसके बाद चैप्टर 21 आपका डेफेमेशन से रिलेटेड है। अब क्रुएलिटी हो रही है या नहीं हो रही है, ठीक है, अब अगर कोई ये कह देता है, झूठी खबर मतलब फैला देता है for learning purpose is the trick, तो वो आपकी डेफेमेशन हो जाएगी, ठीक। और उसके बाद आपका चैप्टर 22 आता है criminal intimidation, insult and annoyance के, ठीक है, डेफेमेशन मान लीजिए, अब यहाँ से इसको कनेक्ट कैसे करेंगे, डेफेमेशन हो गई तो इंसल्ट हो गई, ठीक है, तो इस तरह से हम इसको लर्न कर सकते हैं इन चैप्टर्स को। वहीं हिंदी की अगर मैं बात करूं, Hindi for Hindi medium students, तो चैप्टर 16 आपके मानव शरीर को प्रभावित करने वाले अपराध, चैप्टर 17 संपत्ति के विरुद्ध अपराध है, चैप्टर 18 दस्तावेज संपत्ति चिन्हों से संबंधित अपराध है, चैप्टर 19 सेवा संविदा का आपराधिक भंजन से रिलेटेड अपराध है, चैप्टर 20 विवाह से संबंधित है। नेक्स्ट आपका चैप्टर 20, हाँ एक चीज और यहाँ पे रह गई है, चैप्टर 20 ये वाला जो है आपका, ये नया ऐड किया गया है, newly add section, edit section है। अब इसकी अगर हम बात करें तो चैप्टर 20 20 क्या है, विवाह से संबंधित अपराध, ठीक है। और उसके बाद फिर चैप्टर 21 आ रहा था, मानहानि से रिलेटेड अपराध। अब क्योंकि जो आपकी क्रूअलिटी थी पहले वो कंसेप्ट नहीं थी, क्रूअलिटी को भी यहाँ पे एज अ ऑफेंस मान लिया गया है, तो इसलिए यहाँ पर क्या किया है, ये आपका as a chapter new chapter add करके इससे रिलेटेड प्रोविजन बनाए गए हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो। 20 में मैरिज से रिलेटेड है और सीधे 20 ए में क्रूअलिटी से रिलेटेड अगेंस्ट है। उसके बाद फिर डेफेमेशन आपका और फिर आपका जो है अभित्रास और जो भी आपका ये सारे चीज है, तो फिर नेक्स्ट आपका। तो ये था आज का हमारा लेक्चर। ये आज हमने आईपीसी के चैप्टर्स देखे, उन्हें देखा कि हम उन्हें कैसे लर्न कर सकते हैं, ट्रिक्स हमने बनाई। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा channel for more informative video. And at last, thanks for watching. Take care, bye bye.